जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, सेना से एक बड़ी खबर निकल के आ रही है, जहां तीनों सेनाओं के शीर्ष अधिकारियों की आज बैठक होने जा रही है। आर्म्ड फोर्सेज की वित्तीय योजनाओं में तालमेल पर होगी चर्चा, साथ ही साथ अग्निपथ और OROP3 के ऊपर बड़ा फैसला लिया जा सकता है। दोस्तों, थिएटराइजेशन योजना के मुताबिक प्रत्येक थिएटर कमान की थल सेना, नौसेना और वायुसेना की इकाइयां होगी। वे सभी एकल इकाई के रूप में काम करेगी, जो एक विशेष भौगोलिक क्षेत्र में सुरक्षा चुनौतियों से निपटेंगी। थिएटर कमान की योजना सेना के तीनों अंगों को एकीकृत करने और उनके संसाधनों का सर्वोत्तम उपयोग करने के लिए बनाई जा रही है। दोस्तों, आज का मुद्दा रखा गया है कि थिएटराइजेशन के ऊपर चर्चा होगी, लेकिन इसके साथ साथ अग्निपथ, अग्निवीर योजना और वन रैंक वन पेंशन थ्री को लेकर भी इसके ऊपर चर्चा की जा सकती है। इस मीटिंग को सीडीएस हेड करेंगे और इसके साथ साथ तीनों सेनाओं के चीफ और बड़े अधिकारी इस मीटिंग में शामिल होने जा रहे हैं। सेना के तीनों अंगों के अधिकारी आज वित्तीय योजनाओं को लेकर एक अहम बैठक करेंगे। बैठक का उद्देश्य तीनों सेनाओं के बीच एकीकरण सुनिश्चित करना है। इस शीर्ष स्तरीय बैठक की अध्यक्षता सीडीएस जनरल अनिल चौहान करेंगे। इस दौरान थल सेना, वायुसेना और नौसेना के शीर्ष अधिकारी भी मौजूद रहेंगे। वित्तीय योजना पर सशस्त्र बलों में तालमेल सुनिश्चित करने पर चर्चा थिएटर कमान शुरू करने की सरकार की महत्वाकांक्षी योजनाओं के बीच हो रही है। थिएटराइजेशन योजना के मुताबिक प्रत्येक थिएटर कमान की थल सेना, नौसेना और वायुसेना की इकाइयां होंगी। वे सभी एकल इकाई के रूप में काम करेंगी, जो एक विशेष भौगोलिक क्षेत्र में सुरक्षा चुनौतियों से निपटेगी। थिएटर कमान की योजना सेना के तीनों अंगों को एकीकृत करने और उनके संसाधनों का सर्वोत्तम उपयोग करने के लिए बनाई जा रही है। वर्तमान में थल सेना, नौसेना और वायुसेना के अलग अलग कमांडो है। दोस्तों, बड़ी खबर यह है कि इस पे आप ध्यान दें। आधिकारिक बयान के अनुसार बैठक का लक्ष्य सशस्त्र बलों यानी आर्म्ड फोर्सेज के बीच वित्तीय मुद्दों पर तालमेल बिठाना है। बैठक में रक्षा मंत्रालय, रक्षा लेखा महानियंत्रक यानी कंट्रोलर ऑफ डिफेंस अकाउंट और सेना मुख्यालय के वरिष्ठ अधिकारियों की भागीदारी देखने को मिलेगी। रक्षा मंत्रालय के बयान में कहा गया है कि रक्षा वित्त में विभिन्न हितधारकों से जुड़े पहलुओं पर चर्चा किए जाने का कार्यक्रम है। साथ ही रक्षा खरीद में सामने आ रही चुनौतियों का समाधान तलाशना है। संभावना है कि वित्तीय सलाहकार यानी रक्षा सेवाएं और महानिदेशक खरीद शीघ्रता से रक्षा खरीद किए जाने में अपने संगठनों की भूमिकाओं पर भी विशेष रूप से बातचीत करेंगे। दोस्तों, इसमें अग्निपथ अग्निवीर योजना और साथ ही साथ OROP3 के बारे में कहा नहीं गया है, लेकिन आज इसके ऊपर बड़ा फैसला होने जा रहा है और जल्द ही हम सब के बीच में खबर आएगी कि अग्निपथ अग्निवीर योजना में बदलाव को लेकर क्या चर्चाएं हुई, साथ ही साथ OROP3 के बजट और OROP3 table को लेकर यहाँ पे क्या विचार विमर्श हुआ है, ये देखने वाली बात होगी। जो भी अपडेट आएगी वो आप सबके साथ में जल्द ही शेयर की जाएगी। बने रहिए चैनल के साथ, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।